हेलो दोस्तों मैं चंदल चोहान ग्लोरियस एजुकेशन में आपका स्वागत करता हूँ आज मैं एक और आपके लिए वीडियो लाया हूँ इस वीडियो में मैं आपको फ्री फॉर्म सेलेक्शन का री साइज का रोटेट का क्रोप का क्या यूजर ये बताने वाला हूँ तो दोस्तों आई हो आपको ये अडियो ज़रूर पसंद आएगी तो दोस्तों हम यहां पे एक इमेज लेते हैं सबसे पहले जैसे मैंने ये इमेज सेलेक्ट करी और ये इमेज हमारे पास आ गई अब दोस्तों प्री फॉर्म का मतलब यह होता है कि आप किसी भी को जैसे आपको यहां से कटिंग करना कोई चीज आप इमेज को ऐसे सेलेक्ट करके आप करेंगे देखिए फ्री फॉर्म की तरह यानि कि ये फ्री ली मूव करता है कहीं भी आप अपने कॉर्डिंग किसी चीज को भी कटिंग करना हो जैसे कि मेरे को यहां से कटिंग करना बहुत साव्दाने से करना होता है बट माउस हिल जोड़ा ध्यान देना होता है हमें और ये मेने कटिंग करके निकाल दिया तो दोस्तों देखा आपने अब अगला ओप तन क्रॉप का आता है क्रॉप के लिए हमें एक इमेज चाही होती है हमने एक इमिज ली और इसे हम crop करेंगे, crop का option इसमें highlight नहीं है क्योंकि इसे select करना होगा हमने select किया इतना, crop का मतलब होता है कि जितना आपने select किया उतनी image चाहिए बाकी की image हट जाए तो अब यहाँ पे देखो crop का option highlight होगी हम click करेंगे, देखा दोस्तो यह image crop हो गई अब दोस्तो हम resize का use करेंगे, तो resize का मतलब इस image को आप size change कर सकते हैं तो देखें resize के अंदर horizontally, vertically, horizontal, vertical, फिर्सिस में है, यह degree पे change होता है, यह side से और up-down से होता vertically, तो दोस्तों यहाँ पे value हम change करेंगे, जैसे कि हमें 10 पे हटा करके हमने यहाँ 50 value रखी, तो यह 50 angle पे च्छोटा हो जाएगा, side से इसी परकार से हमने दूसरे को किया, horizontally, अब मुझे horizontally डिगरी चेंज करनी है, तो मैंने 40 डिगरी रखा, और 40 डिगरी मैंने क्लिक किया, तो देखो यह size इसका 40 डिगरी पे move हो गया अब मैंने vertically change करना, vertically मैंने 20 डिगरी रखा, और मैंने OK किया, तो दोस्तों अगला option rotate का है, rotate का मतलब होता है, किसी चीज़ को भी आप, जिसको आपने select किया है, उसको move करना, यहाँ पे 90 डिगरी पे move कर रहे है, और rotate left 90 डिगरी पे अपने इसको move किया, 180 डिगरी, clip में और horizontal report करना, तो दोस्तों आपने देखा in option का use कैसा था, I think यह वीडियो आपको समझ में आई होगी और अच्छी लगी होगी, अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो, तो प्लीज इसको like जरू करना और subscribe भी जरू करना, thank you